तीन खास दोस्त जो हर काम में साथ रहते थे, फिर चाहे वो क्राइम की दुनिया ही क्यों ना हो, तीनों ने कभी एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ा। इन तीनों की एक टाइम में तो डी कंपनी से भी खूब बनी, लेकिन समय के बदलाव ने इन तीनों को डी कंपनी के खिलाफ कर दिया और तीनों ने डी कंपनी के साथ बगावत कर दी। ये तीनों दोस्त थे हुसैन उस्तरा, फारूक बटाटावाला और शफी तूफानी। नमस्कार Crime Patrol फैमिली, मैं आकाश देशवाल एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं एक नई वीडियो में। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे शफी तूफानी की। कबूतर का या फिर यूं कहें कि पक्षियों को पसंद करने वाला शफी तूफानी डी कंपनी या फिर अन्य कोई भी गैंग के शूटरों से काफी अलग था। शफी तूफानी मुंबई के भिंडी बाजार में रहता था। पिता का नाम था दाऊद तूफानी, जो चाकू बेचने का काम किया करते थे। दाऊद तूफानी के छह बच्चे थे, जिनमें शफी तूफानी एक था। शफी के सभी भाइयों में सबसे छोटा भाई क्राइम की दुनिया में एक्टिव था और इस समय तक शफी का क्राइम से कोई लेना देना नहीं था। जब मुंबई में चौरासी के सांप्रदायिक दंगे हुए तो इन दंगों में सभी लोगों को काफी नुकसान हुआ था। इस समय शफी तूफानी 27-28 साल के करीब था। कहते हैं कि मुंबई में हुए इन सांप्रदायिक दंगों को रोकने के लिए पुलिस ने गोली चलाई थी। वहीं दूसरी तरफ भिवांडी एरिया में शफी तूफानी ने अपनी कम्युनिटी के लोगों के साथ मिलकर पुलिस पर पथराव किया था और पुलिस पर हमला भी बोला था। इन दंगों में वाहन, फैक्ट्री के साथ कई घरों में भी आग लगा दी गई थी और इन्हीं दंगों के बाद शफी तूफानी का नाम सबके सामने आया था। पूर्व एसीपी इसाक बागवान की माने तो शफी तूफानी ने पायधोनी पुलिस स्टेशन के एपीआई रवि नायक पर गोली चलाई थी। इसी को लेकर यूनिट ए के डिटेक्शन क्राइम ब्रांच और लोकल पुलिस ने शफी तूफानी की धरपकड़ शुरू की थी, जिसके लिए दो टीमें बनाई गई। तभी 2 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को पुलिस को सूचना मिलती है कि शफी निजाम स्ट्रीट की एक बिल्डिंग में आने वाला है, तो पुलिस वहां तैनात हो जाती है और जैसे ही शफी वहां पर पहुंचता है तो वो पुलिस को वहां देखकर पुलिस की चाल समझ जाता है। वो समझ जाता है कि यहां कुछ गड़बड़ है, तो वह किसी और बिल्डिंग में घुस जाता है। इस पर पुलिस उसे पकड़ने के लिए वहां आसपास की सारी बिल्डिंगों की तलाशी लेती है, लेकिन पुलिस को कोई सुराग नहीं मिलता। तभी वहां मौजूद एक कांस्टेबल चंदु खानवेल्कर, उसको एक आदमी भागते हुए दिखता है। चंदू उस आदमी का पीछा करता है और शोर मचाता है, लोगों से कहता है इसे पकड़ो, जैसा अक्सर आपने फिल्मों में देखा होगा।
वो आदमी काजी स्ट्रीट से पंजरा पोल स्ट्रीट की तरफ भाग रहा था और पुलिस उसका पीछा कर रही थी। तभी उसने पुलिस से पीछा छुड़ाने के लिए पुलिस की तरफ फायर किया, लेकिन पुलिस ने उसका पीछा नहीं छोड़ा। कहते हैं कि इस भागा दौड़ी में ए, एसीपी बागवान ने एक खाली ठेले को जोर से उस आदमी की तरफ धक्का मारा, जिसके बाद वो ठेला उस आदमी को लगता है और वो गिर जाता है। इस पर पुलिस उसे गिरफ्तार करती है। पुलिस ने उसके पास से एक जर्मन पिस्टल भी बरामद की थी, लेकिन जब पूछताछ हुई तो पुलिस हैरान रह जाती है, क्योंकि यह shafi toofani नहीं था। ये जो आदमी पकड़ा गया था ये था फारूक बटाटा वाला और ये एक वांटेड अपराधी था। अब इसके बाद एसीपी बागवान ने एक बार फिर से शफी की तलाश शुरू कर दी। काफी दिन बीत जाने के बाद बागवान को खबर मिलती है कि शफी काजी स्ट्रीट में आने वाला है। अब एसीपी ने शफी के वहां आने से पहले ही एक प्लान तैयार किया और प्लान के तहत पुलिस ने शफी को सुबह तीन बजे गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने उसके पास से अड़तीस बोर की रिवॉल्वर भी बरामद की थी। पुलिस जब इसकी गिरफ्तारी होती है और गिरफ्तारी के दौरान जब इससे पूछताछ की जाती है तो पुलिस ने इससे सबसे पहले यही चीज़ पूछी कि जब हम उसे पहले पकड़ने आए थे तो वो भागने में कामयाब कैसे हुआ। तो उसने बताया कि वो लोहे की पाइप की मदद से भागा था। उसने अपने कमरे की खिड़की में एक लोहे का पाइप लगाया हुआ था और जिसकी मदद से वो वहां से भाग निकला। वो अपने पैरों से पाइप पर घंटों तक चिपक चिपके रहने की क्षमता रखता था, जिससे पुलिस को लगा कि वो भाग गया। अब शफी के खिलाफ एनएसए के तहत एक्शन लिया गया। अब इस दौरान वो जेल में रहते हुए उसने पुलिस से अच्छे संबंध बना लिए और संबंध भी इतने अच्छे कि पुलिस उसे कई बार उसके घर ले जाती थी फैमिली के साथ टाइम बिताने। अब एक समय वो भी था जब shafi toofani एजाज पठान के साथ काम किया करता था। एजाज दुबई में शिफ्ट हो गया था और उसे दाऊद की सपोर्ट थी। तभी शफी को एजाज से अपने धंधे के चलते मोटा पैसा लेना था। अब इस पैसे के चक्कर में शफी और एजाज की खूब गाली गलौच होती है और एजाज आनाकानी करता है पैसा देने को लेकर। तब जाकर तय किया जाता है कि दोनों दुबई में बैठकर पैसों को लेकर मीटिंग करते हैं। अब इस मीटिंग में दाऊद भी आने वाला था, तो शफी दुबई के लिए जा रवाना होता है और वहां जाकर अपने पैसों की बात करता है। पैसों को लेकर दाऊद शफी से कहता है कि एजाज के पास जब पैसा होगा तो वो दे देगा। इस पर शफी ने दाऊद को उल्टा ये बोल दिया कि एजाज पर नहीं है तो तुम दे दो, बाद में तुम एजाज से ले लेना। अब इस बात से वहां गर्मा गर्मी का माहौल बन जाता है और वहां मौजूद सभी लोग इस बात से नाराज हो जाते हैं और शफी को काफी कुछ सुना देते हैं। अब सभी लोगों के बीच अपनी हुई इस बेइज्जती के कारण shafi toofani डी कंपनी के हर एक आदमी से नफरत करने लगता है। यहीं से वो डी कंपनी का दुश्मन बन गया था। दुबई से जब वो भारत वापस आया तो इसके पास डी कंपनी के धंधे, जिनमें प्रॉपर्टी, गोल्ड smuggling और सारी तमाम चीज़ें थी, इन सारी की खुफिया जानकारी वो हाई अथॉरिटी तक पहुंचाने लगा। अब शफी की इस हरकत से डी कंपनी को भारी नुकसान हुआ। कहते हैं कि दाऊद ने कभी शफी पर भरोसा नहीं किया। 1988 में जब दाऊद का pathan gang से शांति समझौता हुआ तो दाऊद ने शफी को इस समझौते से अलग कर दिया।
अब शफी को इस बात का भी अलग गुस्सा चढ़ा था। shafi toofani के कस्टम ड्यूटी और क्राइम ब्रांच जैसी एजेंसियों से काफ़ी अच्छे लिंक हुआ करते थे। अब इन्हीं का फायदा उठाने उठाते हुए शफी ने दाऊद के सभी धंधों की जानकारी कस्टम ड्यूटी के बड़े ऑफिसर तक पहुंचानी शुरू कर दी। वहीं 1986 तक शफी डी कंपनी के खास छोटा शकील का अच्छा दोस्त था, मगर दाऊद के रवैये से उसने छोटा शकील से भी किनारा कर लिया था। कहते हैं कि मुंबई के तिरानवे ब्लास्ट में शामिल कई अपराधियों की जानकारी पुलिस को शफी ने ही दी थी, जिससे पुलिस को काफ़ी हद तक मदद मिली थी। तभी हुसैन उस तरह को मार दिया जाता है और उन्नीस सौ अट्ठानवे में फारूक बटाटा वाला को भी छोटा शकील का शूटर आरिफ कालिया मौत के घाट उतार देता है। इस दौरान रीडेवलपमेंट कंस्ट्रक्शन की देख देखरेख कर रहे एक सलीम से शफी पैसों को लेकर डिमांड करता है। सलीम काफ़ी डर जाता है तो वह अपने एक साथी की मदद से छोटा शकील तक पहुंचता है और उसे सारी बात बताता है। लेकिन जैसे ही इसका पता शफी को चलता है तो वो अपने कुछ आदमी सलीम के पास भेजता है। अब इस दौरान उस आदमी की और शफी के आदमियों की लड़ाई हो जाती है। अब लड़ाई के दौरान एक आदमी से गलती से गोली चल जाती है जिसमें सलीम की मौत हो जाती है। इस हत्या के बाद शफी कुछ समय तक तो अंडरग्राउंड रहा, लेकिन बाद में वो अरेस्ट हो गया। अब गिरफ्तारी के बाद उसने पुलिस में बने अपने लिंक का फायदा उठाया और खुद तो बाहर आया ही, साथ ही अपने साथियों की भी जमानत करा दी। जब इस मामले में तफ्तीश हुई तो क्राइम ब्रांच की आ, का शफी पर दबाव बढ़ने लगा और क्राइम ब्रांच ने उसका बयान लेना चाहा तो हर बार शफी ने जाने से मना कर दिया। वो इस कॉन्फिडेंस में था कि उसने क्राइम ब्रांच की कई बार मदद की है तो वो उसका कुछ नहीं करेंगे। लेकिन जब उसने क्राइम ब्रांच को, यहाँ तक कि पुलिस को भी बयान देने से मना कर दिया तो पुलिस का शफी पर जो शक था वो यकीन में बदल चुका था। तभी पुलिस गाजी स्ट्रीट में शफी के घर रेड मारती है। यहाँ मौजूद सभी एग्जिट्स पर पुलिस ने पहरा लगा रखा था ताकि वो बच ना सके। तभी शफी पुलिस से बचने से के लिए एक बिल्डिंग से दूसरी बिल्डिंग पर कूदता है, लेकिन पुलिस वहां पहले से मौजूद थी तो पुलिस ने उसे जैसे ही सरेंडर करने को कहा तो वहां से भागने लगा, लेकिन पुलिस ने उस पर गोली चला दी और उसको एनकाउंटर में ढेर कर दिया। कहते हैं कि बिल्डिंग से छलांग लगाने वाली बात पुलिस को शफी के किसी करीबी ने बताई थी ताकि वो भाग ना सके। कहा तो यह भी जाता है कि बाला साहेब ठाकरे ने अपने अखबार सामना में शफी को लेकर एक आर्टिकल लिखा था जिसमें देशभक्त उसको बताया गया था, क्योंकि उसने मुंबई पुलिस की तिरानवे के ब्लास्ट में शामिल अपराधियों को पकड़ने में मदद की थी। तो दोस्तों ये थी shafi toofani की कहानी। उम्मीद करते हैं आपको ये पसंद आई होगी। साथ ही आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको ये कहानी कैसी लगी, और अगर आप किसी पर्टिकुलर अपराधी को लेकर कोई कहानी सुनना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। अब मुझे और मेरे कैमरामैन तिलक को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।